वेल्कम बेक टु आवर यूटूब चैनल जस्वाल जी के टैक आज जो हम पढ़ेंगे प्राइम्मेंट की ओमिश्रीस के बारे में सुफर्च जो हमारे पास आता है वो है आपके पास गिरिस बबबबब गिरिस बबबब कौन थे मेंबर थे आपके पालियामेंट के पूने स जो हमारे पास आता है वो है आपका सरा थोमस से 88 की एज में जो इनकी डैथ हो गई एक बैटन मल्यालम नोबली स्टॉर स्टॉरी राइटर थे और इनकी नोबल जो थी एक नर्मार्दी पुड़ावा जो इनकी एक नोबल थी इसके लिए ने साहितिया अकेडमी अवार्ड जो है वो मिला था 1979 में नेक्स जो हमारे पास आता है वो है आपके पास जस्टीस तो ताहिल भी राधा किष्णा 63 की एज में इनकी डैट हो गई और चीफ जस्टीस थे के ला हाई कोड के और चीफ जस्टीस थे अगर अधर फोर हाई कोड के आपका एक्टिंग चीफ जस्टीस क्यों होता है जब आपका चीफ जस्टीस की रेटारिमेंट हो गई होती है या चीफ जस्टीस जो प्रेजन्ट होता है जो एक्टिंग चीफ जस्टीस होता है वो रोल हजार सोला तक एंड फैब से लेके मास 2017 तक जो थे आपके रहे थे 63 की एज में जो है इनकी डेथ हो गई है इन्होंने 36 गरते लंगा आंधरपरदेश ते लंगा और कलकता हाई कोर्ट में जो है वो एज चीफ जस्टिच जो अपनी से वाई दी है नेक्स्ट हमारे पास आता है आपका सुधीर नायक तो सुधीर नायक कौन थे एक इंडियन फॉर्मर इंडियन क्लिकेटर थे 78 की एज में इनकी डेथ हो गई है और 3 टेस्ट मैचिस और 2 ODIs जो है इनोंने इंडिया के लिए खेली थी 1974 और 1975 में नेक्स्ट जो हमारे पास आता है वो है आपके पास जगरनात महतो जगरनात महतो कौन थे तो जगरनात महतो जेते वो ज़ारकंड के मिनिस्टर थे 56 की एज में की डेथ हो गई है अभी रिसेंटली 4 टाइम जो है आपके MLA रहे है दुम्री के और जो आपका कहां पर पढ़ इनकी डेत हो गही है नेक्स्ट जो हमारे पास आता है वो है आपके पास जाला वाला वैल्त है तो जाला वाला वाद कौन थी ये एक तेटर आर्टिस थी, को फॉंडर थी आपकी दिल्ली अक्सरा थेटर की, इसके अलावा जो है, इसके अलावा इन्हों ने जो है, वो अपना कैरिये थेटर, जो है, वो स्टार्ट किया था, फूल सरकल से, 1968 में, उसके बाद इन्होंने, जो आपका अक्सरा नाटी है, वो उसको जो वो फॉंड किया था, तो यह आपकी को फॉंडर थी दिल्ली अक्सरा थेटर की, एंड नेक्स जो हमारे पास आता है, इसमें की, 86 की एज में, जो हो इनकी डैथ हो गई है, तो यह आप से पूच्छा जा सकता है, वो थी जो मूवी थी आपके पास, वो थी चिरुजालू वर्क जो है, वो इनकी मूवी आई थी, टॉली बूड की दो हजार एक में, इसके अलावा मैंनों ने काफी सारे मूवी इसमें जो वो वर्क किया था, लेकिन यह इनकी एक मूवी थी, जो फिर्स टाइम आई थी टॉली बूड में 2001 में, वो थी आपके पास, जीरुजालू वर्क, तो यह कौन थे आपके आदो ने, इस तिल हूए अक्टर और कॉमेडियन थे, टॉली बूड में की मूवी आई थी 2001 में, और वो मूवी थी आपके पास, जीरु, चालू, तो नेक्स जो हमारे पास आता है, वो है आपका पमेला चोप्रा, तो पमेला चोप्रा कौन थी, लेट यसराज चोप्रा की जो वाइफ थी, वो थी आपके पास पेमल चोप्रा, यह पले वैक्सिन कर थी, इस एंप्रा की एज में इनकी जोगा, वी रिसेंटली डेथ होगी, और जो यस जोप्रा थे वो फिल्में, जो हो डिरेक्टर थे फिल्म से या फिल्ममेकर, जो फिल्में मनाते थे, नेक्स जो हमारे पास आता है, वो है आपका टापोरी सत्या, तो तपोरी सत्या जो है ये एक करनड एक्टर और डिरेक्टर थे 45 की एज में जो हो इनकी डेट होगी और इन्होंने 30 से जादा मोबीज में वर्क किया है नेक्स जो हमारे पास आते हैं आपके इंपोर्टन है तारक फथे पाकिस्तान में जन्में हुए एक कैनेडियन कॉलमनिस थे अब कॉलमनिस आपके पास क्या होता है जो नोबल्स लिखता है और जो मैगजीन और न्यूस पेपर जो है वो लिखता है उनको बोला जाते हैं आपके पास कॉलमनिस तो जो आपके तारक फथे थे यह इनकी एक बुक थी, तो इनको याद रख लीजियागा, यह आपको इम्पोर्टेंट है, नेक्स्ट हमारे पास जो है, वो आता है आपका हिमान्सु मोहन चौधरी, हिमान्सु मोहन चौधरी कौन थी थ्रिपूरा के फर्स्ट पदमश्री अवार्डी थे, 83 की एजमेन की डाथ दोगी, और यह एक सिविल सर्विस ओफिसर थे, जब आपके पास बांगलादेश की लिब्रेशन बॉर्ट से लिवी थी, उस ताइम यह जो है थो एक सिविल ओफिसर थे, और फर्स्ट त्रिपूरा के फर्स्ट पदमश्री अवार्डी थे, आपके पास ही मांसू, मोहन चौरी, इसके अलावा हमारे पास कुछ और जो लोग जिनकी रिसेंटी डाथ दोगी हैं, वो थे आपके पास त्री लोचन कांवेज, 83 की एजमेन की डाथ हुई है, वो एक बेटर्ण पॉलिटीशियन थे, और फॉर्मर, MP, और ट्री टैंक जो आपके अमेले रह चुके हैं, ओडिशा के, उसके अलावा आपके पास आता है, माकू कोया, जो इनकी एज 76 थी, ये एक मल्यालम एक्टर होड कोमेडियन थे, और इनमें 400 से जादा मूवीज में जो वो वर्क किया था, तो ये हमारे पास कुछ ओवीटरी थी, आपके पास अपरैल मंत की, तो आज के लिए बस इतना ही भावाई, थैंक यू, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़ूर करें, ताकि हमें और मोटिवेशन मिलें न्यू वीडियो दिज़ बनाने के लिए, तो आज के लिए बस बाई-बाई, थैंक यू, टाटा,